फ्रेंड जय Hind. Welcome to my channel defence and sports army. Friends, आज ये वीडियो आप लोग के लिए ख़ास होने वाली है क्योंकि आज मैं आप लोग को आसाम राइफल्स में जो डॉक्यूमेंट्स लगते हैं, आपके सबसे इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स, उसके बारे में आज ये वीडियो मैं बना रहा हूँ। और आज मैं आपको इस वीडियो में आपके डॉक्यूमेंट्स के फॉर्मेट भी दिखाऊँगा कि आपको डॉक्यूमेंट्स वहाँ पे कैसे लेके जाने हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों, अगर डॉक्यूमेंट्स में हम आते हैं तो सबसे पहले आसाम राइफल्स में आपका वहाँ पे डोमिसाइल सर्टिफिकेट मांगा जाएगा वहाँ पे। तो एक बार मैं आपको डोमिसाइल सर्टिफिकेट का फॉर्मेट दिखा देता हूँ कि आखिरकार डोमिसाइल सर्टिफिकेट कैसा होता है। तो फ्रेंड्स, स्क्रीन पे आप देख रहे हैं कि ये हमारा डोमिसाइल सर्टिफिकेट है। यहाँ पे आप लोग के स्टार्टिंग में ही रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट लिखा होगा। दोस्त, मैं बता दूँ, एक साल पुराना रेसिडेंस सर्टिफिकेट आप लोग का चल सकता है। एक साल से पुराना लेकर के ना जाएं। आप लोगों को वहाँ पे बोला भी जाएगा कि आप लोग का रेसिडेंस सर्टिफिकेट एक साल पुराना होना चाहिए और आप लोगों का ये फॉर्मेट रहेगा। हर स्टेट का अलग-अलग फॉर्मेट है, लेकिन नॉर्मल फॉर्मेट आप लोग का यही रहेगा। ठीक है दोस्तों, तो बात होगी डोमिसाइल सर्टिफिकेट की। अब डोमिसाइल सर्टिफिकेट आप लोग कहाँ से बनवाएं? तो डोमिसाइल सर्टिफिकेट दोस्तों, आप लोगों का जो भी अंचला अधिकारी है, मतलब जो भी आपका एसडीओ है, वहाँ से बनेगा। ये आप लोगों का जैसे, अ, सरपंच वाला डोमिसाइल, अ, ये आपको नहीं लेके जाना है। वहाँ पे आपको साफ-साफ लिखा है कि आप लोग को जो डोमिसाइल सर्टिफिकेट है वो आपके अंचला अधिकारी से बना होना चाहिए। ओके दोस्तों, अब आते हैं दोस्तों सेकंड पॉइंट पे, पुलिस वेरिफिकेशन। दोस्तों काफ़ी लोग कंफ्यूज हैं कि सर पुलिस वेरिफिकेशन सर्टिफिकेट, अ, कहाँ से बनवाएं और हमें बनाने में ये प्रॉब्लम हो रही है और हमें नहीं पता कि डोमी, अ, पुलिस वेरिफिकेशन सर्टिफिकेट कहाँ बनता है। तो मैं बताऊं दोस्तों, पुलिस वेरिफिकेशन सर्टिफिकेट बनाने में किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है। आप लोग पुलिस वेरिफिकेशन आराम से बना सकते हो। पहले तो मैं आपको पुलिस वेरिफिकेशन का एक बार फॉर्मेट दिखा दूं कि पुलिस वेरिफिकेशन होता कैसा है। तो दोस्तों ये मेरा खुद का पुलिस वेरिफिकेशन सर्टिफिकेट है। ये पुलिस वेरिफिकेशन सर्टिफिकेट सबका फॉर्मेट सेम होता है दोस्तों, याद रखें। आपके फ़ोटो के ऊपर एक मुहर मारी जाएगी। ये मुहर आपके पुलिस में जब आपका वेरीफाई हो जाएगा तो ये फाइनल मुहर आपको वहाँ पे मार दी जाएगी। उसके बाद दोस्तों पुलिस वेरिफिकेशन आपका कैसे बनता है, अब इस पॉइंट पे हम आते हैं। तो पुलिस वेरिफिकेशन आप लोगों का डिस्ट्रिक्ट में बनता है दोस्तों। आपका जो भी ज़िला पड़ता है आप लोग वहाँ जाएं, वहाँ पे आपको हर ज़िले में एक एसपी ऑफिस होता है दोस्तों। एसपी ऑफिस में ही आप लोग का पुलिस वेरिफिकेशन बनता है। दोस्तों आप अपने एसपी ऑफिस जाएं, वहाँ पर आप पता करें कि पुलिस कैरेक्टर सर्टिफिकेट के लिए आवेदन हम कहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। जहाँ तक दोस्त मैं जानता हूँ तो पुलिस वेरिफिकेशन अब ऑनलाइन हो गया है, ये बहुत अच्छा हो गया है। पहले ऑफलाइन था तो बहुत प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता था, लेकिन अब ये प्रोसेस भी ऑनलाइन हो गया है और ये आपका पंद्रह से सोलह दिनों में आप लोग का पुलिस वेरिफिकेशन वेरीफाई होके बन जाता है दोस्त, ठीक है। तो इसमें आपको कंफ्यूज होने की कोई दिक्कत नहीं है। और एक बात और कि काफ़ी सारे कैंडिडेट इस चीज़ में कंफ्यूज है कि पुलिस वेरिफिकेशन फिजिकल में लेकर के जाना है कि नहीं जाना। तो मैं बताऊं दोस्तों, अगर आपका पुलिस वेरिफिकेशन फिजिकल के टाइम में बन जाता है तो आप लेकर के जाएं, अन्यथा आप लोगों को पुलिस वेरिफिकेशन जमा कराने का पूरा पूरा टाइम मिलेगा। आप लोग अपना पुलिस वेरिफिकेशन रिटर्न के टाइम में भी जमा करा सकते हैं, मेडिकल के भी टाइम में जमा करा करा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आते हैं दोस्तों ओबीसी सर्टिफिकेट में। तो ओबीसी सर्टिफिकेट के लिए मैं बता दूं दोस्त कि ओबीसी सर्टिफिकेट आपके पास अगर सेंट्रल वाला है तो भी ठीक है, और अगर आपके पास स्टेट का है वो भी ठीक है। दोस्त कई कई फोर्सेस में होता क्या है कि ओबीसी सर्टिफिकेट सेंट्रल का ही मांगा जाता है, स्टेट वालों का नहीं मांगा जाता है। वहाँ पे कह कह दिया जाता है कि हमें सेंट्रल का चाहिए ओबीसी सर्टिफिकेट, तभी आपको इसमें छूट मिलेगी, नहीं तो आप लोगों को इसमें छूट नहीं दी जाएगी। तो ओबीसी सर्टिफिकेट आसाम राइफल्स में मैं बता दूं ऐसा कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, आप लोग अपना सेंट्रल का भी ले जा सकते हैं और स्टेट का भी ले जा सकते हैं, आप लोग को वहाँ पे किसी प्रकार की दिक्कत नहीं होगी। आते हैं दोस्तों ओबीसी के फॉर्मेट पे। तो ओबीसी का दोस्तों जो फॉर्मेट है वो ऐसा है, और आप सभी का मैं बता दूँ मेरा जो ओबीसी सर्टिफिकेट है ये स्टेट का है दोस्तों, और आप स्टेट का भी ले जा सकते हैं और आप लोगों को ओबीसी का यहाँ पे पूरा पूरा इसमें छूट मिल जाएगा। आते हैं दोस्तों ओबीसी सर्टिफिकेट कैसे बनता है, तो सेम प्रोसेस है दोस्तों डोमिसाइल सर्टिफिकेट वाला, ये भी आप लोगों के अंचला अधिकारी से ही बनेगा, ये आपका एसडीओ या एसडीएम से ही बनेगा ओबीसी सर्टिफिकेट। अब ये सारे प्रोसेस आज के टाइम में सब ऑनलाइन हो गए हैं, आप लोग के पास पूरा पूरा टाइम है अभी, डेढ़ से एक से डेढ़ महीना है आप लोगों के पास, आप आराम से आप अपना ओबीसी डोमिसाइल और पुलिस वेरिफिकेशन के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं और आप लोग अपना डॉक्यूमेंट फुली रेडी कर सकते हैं दोस्तों। आते हैं दोस्तों एक लास्ट सर्टिफिकेट पे, जिसके बारे में मैंने यहाँ पे नहीं बताया, मैं आपको बता दूं दोस्तों ये है स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट। जो मेरे भाई स्पोर्ट्स खेलते हैं या फिर जिन्होंने स्पोर्ट्स में कुछ अचीवमेंट हासिल करी है वो अपना स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट भी लगा सकते हैं। स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट मैं बता दूं, आप लोग कोई फर्जी स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट ना ले जाएं। आप लोग के पास अगर कोई स्टेट का या नेशनल का या आप लोग के पास कोई हाई लेवल का कोई मतलब स्पोर्ट्स है तो वो लेके जाएं। जैसे कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं कि मैंने 2016-17 में दिल्ली रीजन को रिप्रेजेंट किया था। तो दोस्तों मैं बता दूं कि मैं भी एक स्पोर्ट्स पर्सन हूं और अब चैनल पे मैं दोस्तों आप लोगों के लिए फ़िज़िकल से रिलेटेड वीडियोस भी डालूंगा। और अगर आप लोगों को दोस्तों फ़िज़िकल में चाहे वो रेस हो, चाहे वो एक्सरसाइज हो, चाहे आपको बॉडी में कि, किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम हो रहा हो तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं और आप लोगों को अब फिज़िकल के ऊपर भी वीडियो मिलती रहेगी। तो दोस्तों लाइक सब्सक्राइब करें और दोस्तों शेयर करें और चैनल पे बने रहें दोस्तों। जय हिंद।